हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे ओनलाइन वेटुटर चैनल पे मैं हूं संजय हम जो कोर्स कंटिन्यू कर रहे हैं वो है कोड़ियाइटर फूर फ्रेमाउग टॉरियल इस वीडियो कोर्स का यह पार्ट नमर टैंथ वीडियो है इस वीडियो सेशन में हम यह डिस उसकी लेटिस्ट अपडेट आपको मिलती रहे तो मैं जाओंगा ब्राउजर पे यूराइ राउटिंग स्टार्ट करने के पहले हम डॉकिमेंटेशन रिव्यू करना चाहते हैं यह हमारा ओफिशल वेबसाइट कोडियाटर डॉट कॉम डॉकिमेंटेशन कोडियाटर फू ओलाइन यूजर गाइड यहाँपर हमारे पास एक सक्षन हे कॉलク कॉंड पास एक सेक्षन है कॉलं एल्ड कॉलर टोलर क pater Instead इसे क्लिक करणा यहाँ पर हमारे पास एक लिंक हे कॉल ακॉलल कॉर राउटिंग सो यूर flip राउटिंग होते हैं au right sour remedy होशन में किस तरीके से को हम कैसे handle करें this comes under URI routing अगर मैं scroll करूँगा इस documentation means जो हमारी जो file है routing.html ये online file आपको काफी helpful होगी means URI routing को समझने के लिए तो यहाँ पर हमारे पास एक tabular format है जो की काफी helpful होने वाला है यहाँ पर हमारे पास कुछ placeholders हैं like any, segment, number, alpha, alpha number और hash इन placeholders के कुछ descriptions हैं so हम इन्हें समझना चाते हैं और समझेंगे इस वीडियो में मैं जाओंगा अपने browser के इस project URL पे copy करूंगा editor पे जाओंगा slide पे open a new tab और कहले कि हमारे पास एक like URL है called params call के नाम से इस URL में हम parameter pass करना चाते हैं like हमारे पास parameters की कोई भी value type हो सकती है वो एक string हो सकता है वो कोई number हो सकता है या कोई alpha numeric value हो सकती है तो उन values को हम कैसे handle करें तो जैसा कि हमें पता है यह हमारा route है इस route में हम value pass करना चाते हैं तो यह होगा value 1 और अगर हम दो value pass करना चाते हैं value 2, value 3 and so on so इसे handle करना हम देखेंगे जाओंगा मैं अपने editor पे यह रहा हमारा file routes.php जो की main file होती है routes configuration के लिए इसके अंदर हम एक route बनाने वाले हैं called routes git method यह होगा हमारा params-call और यह use करेगा हमारा site controller और एक method होगा हमारा params call के नाम से इस method को हम create कर लिए अपने site controller के अंदर मैं जाओंगा यहां public function यह रहा हमारा params call तो यह है हमारा route और इसके अंदर मैं कोई static message डाल दूँ like h1 tag के अंदर welcome to online web tutor academy save कर दूँगा browser पर जाओंगा index.php और यहां पर कहूँगा मैं params and call तो यह रहा हमारा वो message अब इस URL में हम कोई parameter पास करना चाहते हैं like हमारे पास कोई value होगा यहां पर कोई भी message हो सकता है something या कोई number हो सकता है तो हम उसे कैसे accept करें अपने method में और read करें इन values को हम वो देखेंगे मैं जाओंगा यहां यह रहा हमारा route so इस route में हम value किस type का पास करेंगे इसके लिए हमें use करना होता है placeholder हमारे पास जो value की type हो सकती है वो like कोई integer हो सकता है को value something like this कोई हमारे पास string value हो सकता है something like this या कोई alpha integer mix value हो सकती है तो हमारे पास कुछ placeholders हैं जैसा कि हमने documentation में देखा हुआ है called any any stands for अगर हमने any pass किया इसका मतलब की url में किसी तरीके के value को हम pass कर सकते है अगर हमने number लिखा it means our route is going to accept numeric value अगर हमने alpha लिखा इसका मतलब हम alphabetic character pass करना चाहते है alpha नम लिखा it means हम alphanumeric value pass करेंग like alphabet and integer की combinations को मैं जाओंगा अपने routes.php और मैं या लिखूंगा कि like हम जो accept करना चाहते हैं वो होगा number साथी साथ हमें method को भी बताना होगा कि हम एक parameter pass करना चाहते हैं इस url में आप उसे receive कीजिए सो यह one indicate कर रहा है हमारे इस numeric value को इस url में अगर हमारे पास दो value है like यहां पर एक दूसरा number value है तो यहां हमारे method को बताना होगा कि हमारे पास दो value आ रही है सो फिलाल हम एक value को देखते हैं अभी मैं इसे save कर दूँगा जाओंगा अपने params call method के पास और कहूंगा कि हमारे पास एक value 1 आने वाली है सो be ready for that मैं इसे concatenate कर दूँँ यहां पर dot और मैं लिखूंगा like value 1 save कर दूँ ब्राउजर पे जाओं अगर मैं reload करूँगा फिलाल इसी params call को 404 file not found यह error क्यों आया क्योंकि हमने route बनाया है बत ऐसा है कि जो हमने route बनाया है उसके अंदर हमें एक parameter value pass करना होगा मैं जाओंगा browser पे like मैंने कोई value pass कर दिया again we have error called 404 यह error इस वक्त इसलिए है क्योंकि हमने जो placeholder define किया हुआ है वो एह है numeric value के लिए और keep in mind हमने यहाँ पर एक string value pass किया है अगर मैं इससे numeric कर दियूँ now we are getting perfect output so यह था हमारा numeric के लिए अगर मैं like लिख दूँ alpha यहाँ पर मैं कर दूँ नम के जगह पे alpha so इसका मतलब कि जो value हम pass करने वाले हैं वो एक alphabatic characters हो सकता है अगर मैं इससे reload करूँ 404 क्योंकि यह एक integer value है but this time we are accepting only string value so मैं यहाँ लिख दूँ like message यह है हमारा message value perfect work कर रहा है अगर मैं यहाँ पर message के जगह पे अगर कोई number pass कर दूँ press enter again we have error क्योंकि यह जो है यह alpha numeric value है so हमें जो placeholder use करना पड़ेगा वो होगा alpha num के नाम से मैं इसे copy करूँगा और paste कर दूँगा अगर मैं reload करूँ यह रहा हमारा output so इसी तरीके से guys यह था हमारा parameterized routing और URI routing अगर हम दो parameter pass करना चाहते है first place पे मैं रखूँँगा like कि हमारे पास alpha होना चाहिए means alphabetic characters होना चाहिए second होना चाहिए वो एक numeric value होना चाहिए हमें दो value है हमें अपने method को बताना होगा दो placeholders मैं जाओंगा मैं लिखूँगा value equal to null और यहां पर हमारे पास दो value है and और मैं कहूँगा like value to save करूँगा यह रहा हमारा value to save करूँगा reload करूँगा error because alphabetic characters हमें पास करना है और second में हमें integer value चाहिए और यह रहा हमारा first value and second value in case अगर हमें चाहिए कि नहीं हमारा यह जो routes है वो तीनों conditions पे काम करे like something हमारा इस तरीके से भी काम करे जो कभी 404 आ रहा है इस तरीके से भी काम करे जो कभी 404 है और इस तरीके से भी काम करे जो कि अभी working है तो हमें इसके लिए 3 routes define करने होंगे कैसे कि मैं अगर इससे copy कर लूँ paste कर लूँ first time हम कोई parameter pass नहीं करेंगे method को हमें कुछ नहीं बताना second case में हम एक value pass करेंगे so we need to tell one parameter we are passing to value and to call save कर दूँगा अगर मैं इस remove करूँ तो आप देख सकते हैं यह working में है अगर कोई message टाइप करूँ यह भी working में है कोई value pass करूँ यह भी working में है तो हमें 3 routes define करने पड़े तो यह था guys कि हम अपने urls में parameters को कैसे use करें साथ ही साथ URI routing क्या होते हैं अगर आप इस documentation के थू जाओगे called routing.html इसके अलावा आप काफी कुछ यहां से ले सकते हो जैसे की regular expression को use करके भी हम URI routing के different different syntaxes को custom way में create कर सकते हैं So next video session में guys हम यह discuss करेंगे about query string parameters हमने जो parameters यहां pass किया हुआ वो something like this है means value 1 value 2 value 3 in case अगर हमें चाहिए like value 1 equal to some value अगर हमारे पास value 2 equal to कुछ value होगा value 3 equal to कुछ होगा तो यह है हमारा parameter mean square string parameter square string variable हमारे पास value 1 है value 2 है value 3 है so इस case को कैसे handle करें यह हम next video में discuss करेंगे so इस video session में guys आपको कहीं भी doubt हो आप comment drop कर सकते हैं so for this video session guys thank you for watching and have a great day